हेलो दोस्तो योटी टेन एक्सेलन एक्जाम में मैं विवे एक आपका फिर से स्वागत करता हूँ दोस्तो आज है क्लास बहुत ही ज़्यादा महत पूर होने वाला क्योंकि दोस्तो आज में लेकर आचुके हैं कक्षा 12 फिजिक्स में टाप 20 दिर्दुतरी प्रशन पूरे बुक से जो कि आपको बोड एक्जाम में इससे आपके कोश्टन बनेंगे ही बनेंगे ठीक है याई दोस्तो पिछले बार इक कोश्टन ये बना है बहुत बार इने रिपीट किया है बोड एक्जाम में तो कम सहिए 20 कोश्टन आप सही बच्चों को अच्छे से त्यार कर लेना है आपके बोड एक्जाम के लिए ठीक हैं प्रश्र को जो है दिर्गुत्री प्रश्र के लिए आप सभी त्यार कर लिजेगा ठीक है तो दोस्तों चैनल को सस्क्राइब ने किया सस्क्राइब करके घंटी को दवा करके आल पर किलिक कर देजिएगा तकि आने वाले समय की इंपर्टेन क्लास की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे साथ जो बच्चे अभी तक टेली ग्राम और वर्शप गुरूप से नहीं जुड़े इस इसी वीडियो के डिस्क्रिप्टेन वाकर सबसे पहले टेली ग्राम का उसके बाद वर्शप गुरूप का लिंक दिया गया अब बिल्कुल जाएक जुड़े जिएगा ताकि जितने भी अब बोर्ड पेपर से पहले पहले जितने भी क्लास अब चलेगा सभी इंपोर्टेन रहेगा और इससे कुशन आपके पेपर में बने गया बने गया ठीक है तो आपसे एकदम तयार रहेगा साथ में आप सभी बच्चों को हम बारबन नोटिस करते चल रहे हैं बताते चल रहे हैं कि आपको टाइम टेबल के हिसाब से पढ़ाई करनी और ध्यान सुनेगा आप आपको 2018 से ले करके 2022 तक के कुश्चन को जो है आपको अब तयार करनी इससे ज़्याद आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं नया कुशन आप सभी को नहीं लगाना है और कोसी सरह एक 2022 का प्रशन आपको अच्छी से तयार होना चीए बाकि जो लागातार ध्यान सुनेगा ज तो दोसरे यहां पर हमने कोस्टन जो सलेक्ट किया हुआ है तो यहां पर हमने जैसे कि आपको पेपर में खंड यहां में जो है आपको कोस्टन देखने के लिए मिलता है तो यहां पर जो हमने सलेक्ट किया हुआ कोस्टन है आपको इसी तरीके से दीखेगा ठीक है तो आप आपको कोशन बैंग में खोजन में बिल्कुल आसान इस तरीकिस होगी, आप 2022 कोशन को पेपर में देखेंगे, आपको सभी कोशन का इंसार मिल जाएगा और इन सभी कोशन को आप अच्छे से तयार कर ली जाएगा, ठीक है, तो कोशन पहला है आपका कि हाइगेंस के तरंग स मिल जाता किसी ने किसी सेट में, तो इस कोशन को आप सभी भेरी इंपोर्टन में लगा करके, आप इसको तयार करके ही एकजाम में जाएगा, यह मिलेगा, ठीक है, इसी में दोस्तों एक कोशन हमने और सेलेक्ट किया हुआ है, कि एक पतली दिया सुलेगा, यह अथभा करि कास के विवर्तन की विवेचना कीजिए, केंदरी उचिष्ट की कोणी चोड़ाई का ब्यंजब प्राप्त कीजिए, यह भी बहुत साथ पूछा हुआ पेपर में कोशन है, यह भी आप सभी के लिए भेरी इंपोर्टन रहने वाले है, ठीक है, तो इसको भी आपको तयार क करके ही जानी है, ठीक है, इसके बाद दोस्तों चौधा कोशन है कि किसी प्रीजम का अपवार्तन कोड ये तथा, अपवार्तनांग आपको कोड ये पांट टू है, तो कहता है कि न्यूनितम बीचलन कोड का मान आपको ग्याद करना, यह भी आपका क्या भेरी इंपोर्टन कोशन है, तो इसको भी आपको त्यार कर लेनी है, यह आपके प्रकास वाले चेप्टर से है, ठीक है, इसके बाद दोस्तों पांचावार्तन कोशन है कि सिद्ध कीजिये कि एक समरूब त्रीज्य चुम्ब की छेतर में धरावाई कुंडली पर आरोपित बलयूग में टाव प्रतिकों के अपने क्या सामाने आर्थ है, इसको भी आप बिल्कुल त्यार है, यह भी जो है, आपका भेरी इपोर्टन कई बार यह लगातर कोशन बोर्ट एक्जम में पूछे गए हैं, ठीक है, तो इसको भी आपको त्यार करना है, बच्छा आपको बता दें, पढ़ान इसको त्यार करना सुरू कर दीजिए, ठीक है, इसका दोस्तों छटन नमर का कोशन है, कि 3 सेंटीमीटर त्रिज्या तरथा 1.5 अपवर्टनाग वाले काच की गोले में वायू का बुलबूला के अंदर से 1 सेंटीमीटर दूर पर है, प्यास की दिशा में देखने पर बुल तो आप बिल्कुल कम समय में 5 वे 5 अंक भी प्राप्त कर सकते हैं अगर इस अंकी को सही करते हैं तब, चिक है, चलिए अगले कोश्चन की तरह बढ़ लेते हैं, अगला कोश्चन है, यानि कि दोस्तों अब अगर ये बात करें, तो यहांब आप देख पाएं, ये 7 नमर का कोश्चन है, 7 कोश्चन है कि अन्योन प्रेरण से क्या विप्रा है, अन्योन प्रेरण गुडांक की परिभासा दीजिए, दो समतल कुंडलियों कि अन्योन प्रेरकातों का सुत्र भी आपको क्या करना है, इस था भी तेहां पर करनी है, ठीक है, तो इसको भी आपको क्या है बेर इंपोर्टेंट है ये भी आपका लगाता कोश्चन बोर्ड एक्जाम में आए हुए है तो इसको भी आप तयार करिएगा इसके दोस्तों अगला कोश्चन है कि नाविकी विखंडन एवं नाविकी सलेंट से आप क्या समस्ते उदारो सहित ब्याख्या कीजिए बचो ये बहुत ही सिंपल सा ये बन सिर्फ घया करनी है कहानी की दरया आपको ये याद करनी है ये क्योंकि ये कॉश्चन वहीं है इसको अप सो भी 5 उख के लिए तयार करके जाएगा आपका 5 उख कोश्चन कोश्चनbie हो जाएगा ठीक है इसके दोस्तों आगे बढ़ लेते हैं यह हमने दूसरे सेट से question सेलेक्ट किया हुआ है तो यहां पर बात करेंगे तो एक question number से आप मत जाएगा ठीक है इसके दोस्तों अगला question है कि एक पतली एक कल जीरी द्वारा एक वड़ी प्रकास के विवेरतन की विवेचना कीजिये केंदरी उचीष्ट की कोणी चोड़ाई का बेंजग आपको प्राप्त करने यह भी आपके कहा है लगातार question जो है पेपर में आ रहेत यह भी आपका क्या बेरी important है इसके दोस्तों अगला है कि सौर सेल क्या है सौर सेल की सरचना है यह कारविदी को लिखे अब यह बहुत प्यारा सा question है यह बिल्कुल theory है कहानी के तोर पर आप बिल्कुल इसको पढ़ेंगे चीज़े याद होगे आप इसको लिख सकते है इन नय में बहुत बार एक question repeat किया हुआ है ठीक है अगला question है कि एक समतर उत्तर लेंस का ब्याद 6 cm है तथा मोटाए 3 mm है इस lens की focus दूरी ग्याद करना लेंस के पदार्त में प्रकास की जो चाले वो दो गुड़े 10 गाते 8 मिंटर पर सेकेंड यह बच्चों क्या है आपका यह आपका क्या आंकिक प्रश्न है और यह आपके light से question लिया गया है very important इसको आप पांचंग में तयार कर सकते हैं अगला question है कि एक समन वैद्धू छेतर में इस्थिद वैद्ध देद्रू पर लगने वाले बल युगम के आघूर के लिए बेंजर प्राप्त कीजिए इसकी सहायता से विद्धू देद्रू आगुड की परिभासा भी दीजिए ये भी आपके क्या है लगातार question पूछे गए बोलीचा में very important है इसको आपको तयार करनी है अगला question है आपका कि दियेगे परिपत के लिए प्रत्य एक शाखा में बहने वाली धारा की आपको यहाँ पर कड़ना करनी है ये आपका नया में question लेकि ये very important है आप इसको देख सकते हैं इसको लगा कर सकते हैं इसके दोसरा अगला question है कि पीयन संदी very important पीयन संदी डायट के लिए अग्रत दिशिक अभिनत एवं उतक्रम अभिनत से क्या ततपर है यहाँ पूढ तरंग दिश्रकारी के रूप में कैसे प्रिक्त होता है परिपत आदिक बना कर समझाईए अब यह प्रचुब आपको बता दे कि यह भी question जो है आपके board paper में लगातार आते हैं और आ रहे हैं ठीक है तो इसको भी आप जो है very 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 important इसको आपको त्यार करके ही जाने यह किसी किसी state में भी इस बार दीखेगा ठीक ह इसको छोड़ना नहीं है अगला एक अलफा कड के प्रक्रिणम प्रियोग का वाडन कीजिए इस प्रियोग से प्राप्त प्रणामों प्र आधारी तरहतर फोड़ का परमाडू model लिखिए यह भी आपका क्या है लागाता question जो है paper में आ रहे है यह इक भी question आपको इसमें से उर्जा आपको आपको दिया हुआ है इतना है परमाडू है तो उर्जा इसतर आरेक बनाकर बामर लाइमन स्रेडी के वड़ रेखाओं के लिए संक्रमण दरसा यह दोनों स्रेडी के प्रतम वड़ रेखाओं के उर्जा इलेक्टरान बोल्ट में दरसा यह hydrogen के iron उर्जा भ इसके अगल दोस्तों यहां पर एक कापर दिया है कि कापर के किसी सीख्य का दर्ब्यमान 5 ग्राम है सीख्य के सभी नीट्रान नों यह वं प्रोटानों को एक दूसरे से अलग करने है तो आवैसे और जाकी यह दोड़ना है यह मीवी में कीजिए जब कि आपको कापर का दर प्रश्न है इसको भी आप एक बात जरूर शॉल्वत कर लिदेगा ठीक है बाकि अगर इसमें से अगर कोई भी आंकिक अगर नहीं आती आपको बिल्कुल कमेंट बॉक्षर कमेंट करेगा आने वाले समय कि इसमें का जीतने भी इसमें इसमें आपको समझा देंगे अगला कोईशन के संधी डायोड क्या है बहरी इंपोर्टेंट है लगातर कोईशन यह भी पूचा गया है पिन संधी के अगर अभिनेत और पस अभिनेत ए तुँ वांचित परिपात बनाए तथा दोनों स्थितियों में अभिलाग शडि वक्रभी दरसा यह दिये परिपात में अमीटर A1, A2 का पठेंग क्या होगा डायोड डी एक आदर से डायोड है अब यह भी इंपोर्टेंट कोईशन है बच्चो यह कई बार यह लगातर कोईशन एक्जामें पूचा गया इसको भी आपको त्यार करनी है ठीक है अगला है कि द्रबे तरंगे क्या है दे प्रागली तरंग दर्द का सुत्र लिखे सिद्ध कीजिए कि विद्दु चुमकी विकिर यह तो तरंग दर्द संगत फोटान के दे प्रागली तरंग दर्द के बराबर होती यह भी आपका बेरी बेरी इंपोर्टेंट कोईशन है इसको भी होनना नहीं है आगे इसी मांकिक प्रशन भी रख दिया है कि पांच ड्यावडर और मानेस दो ड्यावडर चमता के दो लेंस संपर्क में रखे जाते ओवसायुक्त लेंस की फोकर्स दूरी की गढ़ना यहां पर करनी भेरी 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 इंपोर्टन यह प्रकास सब्सक्राइ अगला हाइगे इसके आधार पर प्रकास पर अपॉर्टन के निमों की प्रति पादित कि अब हाइगे इस तरेंगी आउगे श्क्राइटा का और समझाए किसी धारमापी को बोल्टी मीटर में कैसे परिवर्चित करेंगे समझाए किसी धारमापी में एक एंपियर की धारापुर्ट पैमाने पर विक्षे पॉन्पन करती इसे दस एंपियर परास के अब मीटर में परिवर्थित करने है तो प्रति श्रंट एवं धारमापी के प्रतिरोत के संबंद इस्थाबित कीजिए प्रतिरोत में संबंद इ आपद संपूर आवेस क्यू का वन पान एफसाले नाट गुना होता है, वेदुद छेतर आपको ये दिया इतना है, इसती छेतर फल है, और इतना गुजननेवल संपूर वेदुद फुलक्स का मान गयात कीजिए, ये वाला हमने आंकिक साथ करवा चुके हैं, आपको छोटे वाले कोश्चन में, ठीके, इसमें एक आंकिक और ये आपको सिद करने के लिए भेरी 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 इंपोर्टेंट कोश्चन है, इसको आपको त्यार करना है, ये लगातार कोश्चन जो है, आपके बोर्ट पेपर में आ रहे हैं, और एक है आपका गौस के नियम, गौस के नियम तो बच्चों अगर इसमें नहीं सेलेक्ट किया नहीं होगा तो गास का नियम भी आप सभी अच्छे स्तियार कर लिज़ेगा उसका डिरिवेशन वो पूस्ता ही पूस्ता है ठीक है चलिए अगले सेट की तरफ मैंने कोशन हमने सेलेक्ट किया हुआ कि इस्थीर अगला अगला है कि किसी ठाट्य के वैदू कि धतर अर्थ समझेट सेँ Liter अगला है यह भी प्चो आपको पता दे कि आपके यह भी आपके बोट पेपर में आए वोगेट यह भी आपका लगातार कोश्ण जो है बोट पेपर में आया हुआ है इसको भी आपको छोड़ाना रही सभी कोशन आज का क्या है बहुत ही ज्यादे इंपोर्टेंट है आगे दोस्तों वही है कि संपर्क में दो रखे दो पतल लेंस के सभी के लिए फोकस दोरी का सुर्थ निग्मित कीजिए इसके पहले भी कोशन लिए आ चुका है इसमें एक जोए आंकीक प्रेश्ण यहां पर एड किया हुआ है ठीक है तो अगर आने वाले समय इसका हम आंकीक आप सभी को करवा देंगे अब यह भी कोशन रिपीट कर रहा है कि पीजिए संधी टायोट के अब अच्छा है परत यहां बीवर प्रैचर में लागातार आपके किसी किसी सेट में दिख जाते हैं इसको तैयार के का अब बहुर के परमाडू परमाडू प्रारूप के अभी अभी क्रियेतों को लिखिए इसके आधार पर हाइड्रोजन परमाडू के बहुर कक्षा जी तरिजाएक ले सुत्र निग्मित की यह भी आपके लागातार पेपर में आई वह इसको भी आपको छोड़ना नहीं है अगला कोश्चन की चुम्ब की छेदर में किसी धरवाई कुंडली पर लगने वाले बल अगूर ताउ का यहां पर आपको क्या करना है निग्मन करना है प्राप्त करने और यहां पर एक इसमें आं लिखना है एक बीवमापी के तार की लंबाई इतना दिया है इसमें प्रवाई धारा इतना है 1.5 वोल्ड की 10 ओम आंतरिक प्रतिरोद वाले सेल से संतूलन की 20 सेंतिमीटर प्राप्त होता है सेल से एक बोल्ड मीटर जोडने पर संतूलन जो ए 9 सेंतिमीटर आ जाता है इतने कोश्चन आपको यहां में फिलाल तयार करने सभी कोश्चन आपके बहुत ही ज़्याज़ इपॉर्टेंट अगर जो बच इतना अगर पढ़ लेते हैं आपका चार कोश्चन आपको करना होता है दिर्ग में आपका पूरा कंपलीट यहां पर हो जाएगा ठीक है अब इसको आने वाले समय में हम करवा देंगे अलग से अब इसको तयार रखे लेगा ठीक है इसके बाद दोस्तों आगे है अगला कोश्चन दिये के प्रतावर्दी धारा परिपत की सहायतिस आपको ग्याद करना बोल्टेज का वर्ग मार मूल ग्याद करना है प्रतिगाद धा दारा तदा बोल्टेज में कलांतर ये आपको पांच पॉइंट आपको तयार करने और पांचों पर एक अगाद आपको मिलेगा ये इस तरीके से 2022 में कोश्चन आया गुआ था ठीक है और अथवा करके के प्रत्यवर्दी धारा जनितगर नमांगे चीत की सहायतिस उसकी का और इसको भी आप तयार रखेंगा ये भी रिपीट करता है एकसामें ठीक है इसके अगला है कि 60 अपवारत कोड़ वाले प्रिजम का पीले प्रकास के लिए आपको रूट में डू है तो अलपतन विजलन की इस्तिति में ग्याद आपको करना है अलपतन विजलन कोड़ आपको ग्याद कर दिए तो दोसर ये आपको क्या है आंकिक प्रशन है तो आने वाले समय में जो है इसका मांकिक प्रशन एक ही वीडियो में हम आपको अच्छे से करा देंगे ठीक है बाकि अगर कुशिन के बैंग में अगर मिलता है तो बिलकुर आपकर सकते 2022 में कुशन आए गुए हैं कि एक बी पोश्चन 2022 से खोजेंगे, आपको सभी कोश्चन जो है, आपके कोश्चन बैंक में मिल जाएंगे, अब अगला है कि करांति कोड से क्या भी प्रा है, प्रकास के किरण माध्यम, फर्ष अपवर्तनांग, आपको एनवन से माध्यम 2 अपवर्तनांग सकते हैं, यह भी आपका क्या भेरी इंपोर्टन है, यह सभी कोश्चन थोड़ा सा हाट लेवल पर आ जाते हैं, इसको भी आप तयार रखेगा, इसका दोस्तों अगला है आपका, कि समानतर प्लेट संधारित के धारिता की सुत्र ज्याद कीजिए, जबकि उसकी प्लेटों पेपर में आए हुए कोश्चन छोड़ाना एक भी नहीं है, दोस्तों लाश्च कोश्चन है कि किसी सेर के आंतर प्रत्रोत का क्या अर्थ है, यह किन कारकोपर नेर्भर करता है, यह यहाँ पर आंकिक प्रिशन आपन दिया हुआ है, ठीक है, भेरी भेरी इंपोर्टेंट ह और इसको आपको त्यान कर लेड़ी, बाकि दोस्तों हमने पूरे बोक से जो है, यह आपने इंपोर्टेंट कोश्चन सेलेक्ट किया हुआ है, फिर भी कोई भी कोश्चन छूर जाती है, ध्यान में रखिएगा, आपने कोश्चन बैक भी जो लगा था, पांच अंक वाले म जो कोश्चन लगा था, चार से पांच साल, छे साल, साल, आर साल, आर है, उसको आप जरूर बढ़ लिज़ेगा एक बार, और खास दरपर 2022 में अगर आया हुआ कोश्चन है, जरूर पढ़ियागा क्योंकि दोस्तों, 2022 का ही एक ऐसा पेपर है, जो कि 70% सलेबस पर बना बाकि कुछ कोश्चन का छोड़ भी जाते हैं, तो उसको लगातार वाले कोश्चन उसको ही करना है, और हमने आपको इस सुत्र भी बता दिया आप से बच्चों के लिए, कि आपको जो है, अब 2018 से अगर 2017 का भी मिल जाता है, 2018 से लेके 2022 तक के कोश्चन को आपको अब तयार करने हैं, इससे ज़्यादा आपको पाणिक ज़रूरत नहीं है, इसी मिसे आएगा, और ये सभी कोश्चन जो है, आपको कोश्चन बैंक में मिल जाएगा, कोश्चन बैंक आपके पास होनी चीए, किसी भी राइडर, किसी प्रकार्शन के उच्च सब कोश्चन बैंक अच् उम्मीदें दोस्तों कि ये वीडियो आप सभी को अच्छे समाझ में आगया होगा, और पूरे बूक से मिने 20 कोश्चन आप सलेक लिए, जो भी आप देख पा रहे हैंगे, और ये कोश्चन आप तयार कर लिजएगा, इसी मिसे आपको पेपर में देखने के लिए ज़रू होज है, तो सभी हमारे प्यारे इस्टोरेटनें, जितने भी हमारे प्यारे बच्चे चैनल जुड़े, आप सो बिलकुर शेर कर देजिएगा, और जो नए बच्चे चैनल ने पहली बारे अभी तक अपनों चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है, तो बिलकुर चैनल को सस्क् टेली करना में वाट्शोप गूर्प से भी जूर ज़िए इसका लिंक हुजए आपको इसी वीडियो की डिस्क्रिस्टन बाक्ष में दिया गया बिलकुल जूर जूर जो भी इंपोर्टेंट क्लास है उसको आप टाइम टू टाइम लेते रहेगा ठीक है तो मिलते हैं दोस्त